संबेदना के लिए हैं, राश्ट रहित को सर्वपरी रखने के लिए हैं, ब्रस्टा चार पर कारवाई करने के लिए हैं, और तेज गती से काम करने के लिए हैं, वो टीवी का द्रश्ट अभी भी याद है, जम नोटे ऐसे ऐसे जेब में रखी जाते हैं, आज इस चर्टा में, आज देने थी मलिक अगर जुन खड़गे जी, स्रिमान भर्तवरी जी, स्रिवेनु कुपाल जी, हर्थिम्रत जी कोड़ बादल, स्रिमान दिनेस्तिवेदी जी, स्रिमान सौमित्र खान जी, हैते अनीक सभी आदनिय सद्वेशों ने अपने विचार रखे हैं, अपनी लाए रखी हैं, एक सारफ़त तर्था का प्रयास हुआ है, और स्दन ने इन सब को जिस प्रकार से सुना, उनकी बातों को प्रोथाइद किया, इसलिए विचारों की अभिवेक्ति वाले भी, और विचारों को प्रोथान देने वाले इस पूरे सदन का में धन्यवाद करता हूँ, कुछ आलों सनाई भी हुई, कुछ सिर्पहरक के बिना की बाते हुई है, कुछ अपने मन को जो अच्छा लगता है, वो भी हाँ, बार बार बोलने के आदर को आलों बोल भी लिया, लेकिन मैं मानता हूँ कि ये चुनाओ का वर्ष है, तो स्वाभाविक हैं, हर किसी के कुछ और कुछ मजबूरी है, कुछ तो बोलना ही पड़ता है, और इसलिए, बहुत प्रभाव रहना बड़ा स्वाभाविक था, लेकिन ये भी सही है, कि हम लोग यहाँ से जाने के बाद, जनता जनादन को अपना कामकाज का लेखा जोखा देने वाले हैं, क्योंकि चुनाओ का वर्ष है, तो हमको जनता को जाकर कर अपना हिसाब देना है, और मैं आप सभी को आगावी चुनाओ में, हेल्जी कॉम्पूटिशन के लिए अनेक अनेक शुपावनाई देता हूँ, करोडों युवाओं का भी मैं अभिनंदर कर रहा चाहता हूँ, जो इस सथाब्दी में पहली बार इस चुनाओ में पार्लामेंट के लिए वोट देने वाले हैं, ये सभी अभिनंदर के अधिकारी हैं, क्योंकि बोट डालना या मताजीजार प्राप्त करना ये छोटी खत्ना नहीं है, और हमें भी हमारी इस नई पीडी को जो पहली बार इसकी सथाब्दी के पार्लामेंट के चुनाओ के वोटर बनने वाले हैं, उनका स्वागत भी करना चाहिए, क्योंकि बेएक प्रकार से देश की नीती निधारत उस प्रक्रिया के वो हिस्तेदार बनने जा रहे हैं, और इसलिए मैं उन नए मतदाताओं को, विशुवाओं को अनेक अनेक बधाईया देता हूँ, और मुझे विश्वास है कि नई पीडी राश को दिशा देने में अपनी महत्वपुर्ष भूमी का आदा करेगी। अधरे देशा महधाया, जब हम न्यू इंडिया की बात करते हैं, एक आशा और विश्वास की बात करते हैं, और ये भी सही हैं कि निराशा की जर्त में डुबा हुआ दुब्रति या तमाज, न खुद के लिए कुछ करता है, न उस पीडी के लिए कुछ करता है, कर वो ही सकते हैं जो आशा और विश्वास से भरे हुए होते हैं। रोना रोते वालों को पांच-दस लोग अगल बगर के आश्वासन देने के लिए मिल जाएंगे, लेकिन पहिवरतन का संकल्प करने वाले लोग उनके पास फटकते नहीं हैं। और जब मैंने इंडिया की बात करता हूं तो मैं स्वामी विवकान जी की बात को उद्गूत कर लग जाओंगा। स्वामी विवकान जी ने कहा है। अतीच मैं जिस दोर से हमें गुजरना पड़ा, वो सभी आवश्यक थे। क्योंकि विनास का जो काल बीच-बीच में आया, उसे निकल कर ही बविश्का भारत आ रहा है। वह अंकुरित हो चुका है, उसके नए पल्लव निकल चुके है। और उस 37 साली व्रश विशाल का व्रश का उगना शुरू हो चुका है। विप्रित परिस्थित्यों में विकास कियाच, फिश्वास यही देश को आगे दे जाता है। चुनोतियों को चुनोति देना, यह देश का सभाव होता है, भई देश चुनोतियों को परास करता है। जो चुनोतियों से दर के भागते हैं, उन नही नही चुनोतियों को मोल लेते हैं। और इसलिए चुनोतियों को ही चुनोति देना। सामान ये मानवी कि देश की आशा अप्रक्षाओं को पूर्ण करने में हम पुरी ताकत से जुटे कुए आज यहाँ 1947 से कुछ बाते बताई गई अच्छी बात है तिकि तभी लगता है कि हम जब इतियास के बात करते तो टू पिरियोड के चरदा करते बी सी एंड एड आज जो मैंने भाशन सुना कि 47 से 14 तर 47 से 14 तर तो मुझे लगता है कि सेज बी सी और एड एड की उनकी अपनी व्याठ्या है बी सी की वाक्यां उनकी है बिफोर कॉंग्रेश मतलब की कॉंग्रेश के पहले कुछ नहीं था इस देश में था तवा था गर्त में था और एड का मतलब है आफ्टर डाइनिस्ट्री यानि जो कुछ भी हुआ तो वह नहीं के बाद हुआ लेकिन आखिर के किसी काम को कमपरेटिव देखना ही पड़ता है और वह बुरा है से मानने का कोई कारण नहीं हमने इतना विच्छित क्यों नहीं होना चाहिए साबे चार साल पहले क्या होता था और आज क्या है निसमली किस प्रकार समागे बढ़े है भारत साबे चार साल में दस्वे ग्यारे नमबर की अर्थेवर्वर्था से आज अठे नमबर पर पहुंचे थे और ये भूलिय मात कि जब ग्यारा नमबर पर पहुंचे थे तब इसी सदन में यहाँ पर बैटे हुए लोगों ने जो कि आज वहाँ भी नहीं दिखते हैं उन्होंने ग्यारा पर गवरवगान किया था मैं समय नहीं पाता हूं इनको ग्यारा पर पहुंचने में गवरवव दिखता था उनको छे पर पहुंचने में स्वीरा क्यों तर्द क्यों पहले की तुल्णा में सबसे ज़्यादा फॉरेंड डार्ग इंवेश्मेंट आज भारत गारत हैं मेकिन इं दूनिया का दूसरा सबसे बड़ा स्टील प्रोडूशर आज भारत है दूनिया का दूसरा सबसे बड़ा मुबाइल फोन बनाने वाला भारत है दूनिया का सबसे चोठा ओटो मुबाइल मैनुफेक्टरर आज हिंदुस्तान है फसलों और दूसरा रेकोर्ड उत्वादन आज भारत कर रहा इंटरनेट डेटा सबसे शस्ता और इंटरनेट डेटा सबसे ज़्यादा कंजम्शन अगर दूनिया में कही है तो हिंदुस्त स्टार्ट अफ इको सिस्टीम में इस प्रकार से अपनी जगा बनाई अपनी जड़े जमाई है आज बड़ी-बड़ी मल्टीनेट्सान को भी वो चुनवती देखा है एविएशन सेक्टर सबसे तेज गति से आगे बढ़ रहा है लेकिन विपक्षन है विरोद करना लेकिन मैं देख रहा हूँ कि हम मोदी की अलोचना करते-करते-करते-बीजेपी की आलोचना करते-करते-करते- देश की बुराई करने में लग जाते हैं हमें से किसी को भी गल्टी से भी देश की बुराई हो ऐसी बाते नहीं करने चाहिए बहुत सी बाते हैं लंडन में जाकर के प्रेश कांफळा बढा है हो जूटी प्रेस itt कंफर आप मुझे पूछ रहे हों अब तो कुछ नहीं का अच्छा है मैं अपनी मर्यादा में रहूँ वही ज़्यादा अच्छा है अज हमारे परगे जी बता रहे थे कि मोदी जी जो बाहर पब्लिक में बोलते हैं राश्पती जी ने वही बात सदन में भी कशी मतलब ये सीद्ध हो गया कि सत्वी बोलने वालों को बाहर दूसरा बोलना अंदर अलग बोलना था नहीं गा जो सच बोलता है वह बाहर भी वही बोलता है अंदर जूँ है तो मैं आपका बहुत आभारी हूँ कि आपने इस बात को रेजिस्टर किया कि हम सच बोलते हैं, पब्लिक मिटिंग में भी सच बोलते हैं, जन सभा में भी सच बोलते हैं, लोग सभा में भी सच बोलते हैं, और प्रधान मंत्री भी सच बोलता है, रास्पती जी सच बोलते हैं, अब आपकी मुसिवत है कि सच सुनने की आदत भी चली गई है, आप इतन मोदी संसाओं को खतम करदा है बरबाद करदा है हमारी आएक कहावत है उल्ता चोर चोकिजार को दाके आप जड़ा बताईए मुझे लगता है विचार करने के अवशक्ता है देश में आपात काल ठोपा कॉंग्रेस में लेकिन कहते हैं इस्टिविशन मोदी बरबाद कर रहा है सेना को अप्वानित किया कॉंग्रेस में कहते हैं मोदी बरबाद कर रहा है देज के सेना देष्ट को गुंडा कहां कहते हैं कि करने वाले कॉंसर कहते हैं कितना बड़ा हिंदुस्तान की सेना की इज़तों के कितना बड़ा चेहरा जाओ आपको मालूम नहीं है आपने हपते दो हपते साज अपने राजियती चंडी हो है लेकिन यह जो आपने पाफ किया है मैं समय का हूँ हमारी सेना के दिनों पर जो घाव लगा है भारत की सेना सक्ता पलट करने का काम करें जैजादी के इतने सालों है अच्छे दिन आए हो, बुरे दिन आए हो, वीक प्रधान मंतरी रहो, वीक जोडर्मेंट रही हो, एक जरकार रही हो, मिली जूली जरकार, कभी देश की सेनाने साथ पाप नहीं किया है हम ये बाते कहते हैं, जब अपनी राजिती के लिए, और इसलिए, और मैं मानता हूँ कि ये बहुत बुरा टिया है हमें, हमें जिम्मेबारिक लोग हैं, और साथन में बैठे लोगों के द्मारा इस पकार की बाते हो, और आप पहेंगे हम सहुस्ताओं को बरबास करने में ल हुआ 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 ह किसनी आप इतने डरे हुए फोके करे है आप लोगों को मैं जिसपोकार से नयगों के नेर्णों को ौंग्रेस से जुड़े हुए लोग जिसपोकार से बैान भाजी कर रहा है पहले कभी नहीं हुआ अच्छा हो बुरा हो लेकिन उसका सम्मान इसलिए किया जा रहा है क्योंकि इस इंस्टिटूशन आखी बचानी पड़ेगी लेकिन हम हमें पसंद ना हो यह कुछ भी बोनते हैं कुछ भी बुरिवान हैं कुछ भी निखवाद हैं आप पूरी जुडिश्य को डराने करें महावियोग के नाम से पूरी ववस्थाओं को खिलाने के लिए कोशिए और आप हमें कह रहे हैं यह कॉंग्रेस पार्टी जिसने योजना आयोग को प्लानिंग कमिशन को जोकरों का समू कहा था मालू मैंने किसने कहा था आज आप प्लानिंग कमिशन के इतने गीज़ गा रहे थे उसी प्लानिंग कमिशन को आपके गृत्रबर प्रहान मंत्री ने जोकरों का समूर कहा था इंस्टिटुशन का सम्मान एक शब्द पकड़ लिया और बागी कुछ अपना तो कारो बार देखो ज़रा 356 का दुरुपियो सो बार करीब करीब सो बार आपने किया चूनी हुई सरकारों का आपने परखास कर दिया और स्रीमति इंद्रा गांदी ने अकेली ने पचास बार किया उसका उप्योगा पचास बार सरकारों को बिराया और ये दोहजार उनी किसी के एनिवर्सरी ही आज करें ज़रा मैं केरल के मित्रों को कहना चाहता हूँ केरल को 59 में 59 में जम नहर जी प्रिणान मंत्री थे और इंद्रा जी कॉंगरेस के दिख्षा थी तो केरल गई पता नहीं क्या देखा क्या का पाया क्या सुना आते ही केरल की कॉम्मिनिस्टों की चुनी हुई सरकार को परखास कर दिया ये 2019 एनिवर्सरी है आप संस्वाव का मान संबान की बाते करते हो किस प्रकार से आपने देश के साथ आपने NTR के साथ क्या किया आपने MDR के साथ क्या किया इतरा ही नहीं आपने मंत्री मंदल के निरनाए केमिनेट का डिजिजन आपने इस प्रेश कंसर्ट में जाकर क्या प्रकार कौंशी संटीटी कौंशी संस्वाव का सम्मान और इसलिए क्रिपा करके मोधी पर उंगली उठाने से पहले ये आपको पता होना चाहिए आपकी चार उंगली आपके तरव होती और इसलिए आम तोर पर मेरी खरगे जी एक डिस्थ रेख ठी है लेकिन पता ने क्या मजबूरी है किस मुसिबत में फस्ते है कि एक डिस्थ रेखक ठी हर बार डिस्थ हर बार डिस्थ लेकिन मैं आप डिसंटराइज बात को तो मैं सदन के सामने कहूंगा और यह बात है गाज उन्हों ने कहा कि मैं जरा फर्स्टेड लेकिश करीब 36 गंटे के बाद में पूछे थे फर्स्टेड की जरूरत है क्या तो आप एक सीनियर व्यक्षी के नाते हम जैसे लोगों की चिंता कर रहे हैं इसलिए में हफ्ता भारी हो अब देख महुत आई जी इन सारी मुसिवत के मूल में एक सबसे बड़ा कारण ही है एक गरीबी से उठा हुआ इंसान जिसने कभी दिल्ली के गलियारे देखे नहीं उसने इतनी बड़ी सल्टनत को तिनोती दे दी वो पचा नहीं पार वो यह मान के चलते हैं कि हम तो यह बड़ी देश पर गभी हमारे माली की की है वो ऐसा एक कौने में पड़ा हुआ इंसान आके हाँ यह बाद इनके दिमा से दाती नहीं है वो जो नशा है वो नशा परेशानी का साथ अब जड़ा हिसाब की बाते चल देगे हमारी जरकार तो हमारी जरकार तो मैं भी बता जो 55 साल मेरे 55 महिने 55 साल मेरे 55 महिने देखिए सच्छता का दाइरा 55 साल में 2014 तक 40 परसंट था आज साड़े 4 साल के 55 साल के महिने के अंदर 98 परसंट कास्ट था साड़े 4 साल में 10 करोड से जाना सोचाले बने और जो लोग कहते हैं ये सरकार अमीरों के लिए हैं मुझे खुशी है कि मेरे देश के 10 करोड अमीरों के लिए मैंने सोचाले बनाए वही मेरे अमीर है वही मेरा इमान है वही मेरी जिंदगी है उन्ही के लिए जीता हूँ उन्ही के लिए हाँ गैस कनेक्शन गैस कनेक्शन पच्पन साल में बारा करोड गैस कनेक्शन और पच्पन महिने में तेरा करोड गैस कनेक्शन और उसमें 6 करोड उज्वला काम किस गती से होता है और किस के लिए होता है इसका आप अंदाज लागा सब्सक्राइब बैंक को कराशिय किन किया गरीबों के नाम पे बाते की राजनिती की चुनाव जीचते गए बोट बटोरते गए लेकिन हमारे देश में 55 साल में 50 प्रतीशत लोगों के बैंक के खाते थे 55 महने में आप वो सत प्रतीशत करने में हम ये सश्री हो हैं आपको तकलीब होती हैं 18,000 गावों में बिजली पहुचाए और आपका आप आप आँकडा देते हैं याने 1947 के पहले इस देश के किसी गावों में बिजली नहीं थी 1947 के पहले इस देश के किसी गाउं में बिजली नहीं थे वहीं शुरू कर रहे हैं वो 20 और 80 वाली बात है लेकिन अगर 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 सचमुझ में जीज़ गती से पिछले 55 महिने में सरकार चली है आजाजी के बान इतनी रुकावटे नहीं थे इतना विरोध नहीं था इतने कानूनों की परिशानी नहीं थी इतना मिडिया भी नहीं था अगर उच्छमाएं आप चाहते काम करना तो पहले दो दसक में हिंदुस्तान के हर गाउं में बिजली पहुँच जाती ये साम जो 20 साल में होना चाहिए था वो मुझे आकर के फूरा करना पड़ा है और इसलिए इतना ही नहीं इतना ही नहीं आपका 2004 का मैनिफेस्टो देख लीजी आपका 2009 का मैनिफेस्टो देख लीजी आपका 2014 का मैनिफेस्टो देख लीजी आपने तीनों मैनिफेस्टो में ये कहा है कि हम तीन साल के भीतर चार में कहा तीन साल के भीतर आपने नौ में कहा तीन साल के भीतर तीन साल के भीतर हर घर में बिजनी पहुँचाएंगे आपके मैनिफेस्टर है बिजनी पहुँचाएंगे मैं हरान हूँ वो गरीबी हटाओ गरीबी हटाओ ताब एक्षेन करते गए हैं लेकिन 2004 में भी तीन साल 2009 में भी तीन साल 14 में भी तीन साल और आज घरों में बिजली पहुंचाने के मिज़े राद दिन महलत करनी पड़ रही हैं अधायत करोड पड़ीवारों में बिजली कोहँचाने का काम पूरा कर दिया और आने वाले दिनों में सत्थ प्रतीशत इलेक्रिफिकेशन का काम करने के गर्वा थंपड़ाप्ष करेंगे मैं आपको भी विष्वार्थ करेंगे कुछ लोग हैं जो ब्रमित कमे का प्रयाद करेंगे लिए आंक्डे आंक्डे जुठ़ा नहीं सकते हैं 2014 में 30 साल के बाद देश की जनता ने पूरन बहुमत वाली सरकार चुगी और देश अनुखव करता है जब मिलावटी सरकार होती है तब क्या हाल होता है और अब तो महा मिलावट आने वाला पूरन बहुमत वाली सरकार होती है तो कितने निल्राइ कर सकती है कितनी घतिशा आगे बढ़ सकती है और दिल्धारिक अब महा मिलावट महा मिलावट यहां पहुतने वाले नहीं है यह महा मिलावट आप कलकत्य में इसक्ठा करो देख लो यह महा मिलावत्ता इसले वालों को और इसलिये ये महा मिलावत्ता थे